The live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, द Live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा तेजी से चल रही है। हरियाणा के बाद अब पंजाब में प्रवेश कर गई और पंजाब में जो समर्थन राहुल गांधी को दिख रहा है वो देखने लायक है। दरअसल शुरुआत से आपने राहुल गांधी को देखा, वो कल्चरल लोगों से मिल रहे थे, भारत की संस्कृति को समझने की कोशिश कर रहे थे, लोक नृत्य जो हर एक राज्य के अलग अलग हैं उन सबको भी देखने और समझने की कोशिश कर रहे थे। कन्याकुमारी से लेकर जब केरल पहुँचे, वहाँ मछुआरों से मुलाकात, वहाँ कुम्हार से मुलाकात, फुटबॉल खेलते हुए राहुल की कई सारी तस्वीरें आपने सोशल मीडिया पर वायरल होते हुए देखी है कि राहुल गांधी दौड़ते हुए नजर आ रहे हैं, राहुल गांधी बारिश में भी भाषण देते हुए नजर आ रहे हैं, राहुल गांधी दो गुनी ऊर्जा के साथ चल रहे हैं और उनके साथ जो लोग हैं भले वो थक जा रहे हैं, लेकिन राहुल गांधी की पता नहीं कहां से एक नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया हो रही है उनके अंदर, उनके अंदर ऊर्जा जो है विद्यमान होती चली जा रही है, सूर्य के अंदर रहती है, रोजाना वही ऊर्जा रहती है सूर्य के अंदर, जब वो निकलते हैं शाम को ढलते हैं तो वही ऊर्जा राहुल गांधी के अंदर दिखाई दी। लेकिन इस दरमियान कई सारी तस्वीरें भी दिखाई दी, जो तस्वीरें मन को झकझोर देने वाली थी, जो तस्वीरें बता रही थी कि राजनेता होना चाहिए तो ऐसा होना चाहिए, जो तस्वीरें बता रही थी कि भारत जोड़ो यात्रा नहीं दिल जोड़ो यात्रा निकली है। राहुल गांधी भारत के दिल को समझने की कोशिश कर रहे थे, भारत के उस दुख और दर्द को समझने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि जो चलेगा जो जलेगा वही समझेगा चीजें क्या है। इस समय एक और तस्वीर खूब वायरल हो रही है, एक खूबसूरत लड़की हाथों में गुलाब लेकर राहुल गांधी राहुल सर राहुल सर कहती है और राहुल गांधी के पास जाती है, एक बड़े भाई के तौर पर राहुल गांधी को गले भी लगाती है और राहुल गांधी उसे स्नेह देते हैं, प्रेम देते हैं। यही राजनेता की खूबसूरती है कि आप जनता से कितना जुड़ते हैं, अपनी, अपनी भारत देश की जनता को आप परिवार की तरह अगर आप समझते हैं, वो रम्यक दृश्य जो दिखाई देता है उसे समझ में आता है कि एक नेता जो उन चीजों को समझ रहा है जो जनता फेस कर रही है। जरा आप देखिए वीडियो, और वीडियो देखकर आप अंदाजा लगाएँ कैसे इसमें भाई बहन का एक अपार प्रेम, अपार दृश्य छलक रहा है, जो उन लोगों के मन में आशंकाएँ खड़े कर देगा, उनको लोगों को डरा देगा कि देखिए राहुल गांधी किस तरीके से लोगों से गले मिलते हैं, लोगों से प्रेम बांटते हैं, प्रेम और सौहार्द को लेकर चल रहे हैं, नफरत की यहां कोई गुंजाइश नहीं है। देखिए जरा।
राहुल सर।
तो आपने देख लिया, इस वीडियो में साफ तौर पर नजर आ रहा है कि राहुल गांधी का प्यार, लोगों से प्यार, जनता से प्यार, सब भाई बहनों से प्यार। मोदी जी तो सिर्फ कहते हैं भाइयों बहनों, लेकिन उनका भाइयों बहनों वाला प्यार कभी दिखाई नहीं दिया है। यहां पर भाई बहन का प्यार दिखाई दे रहा है, यहां पर झलक रहा है। यहां पर ये जो वीडियो है ये लोग शेयर कर रहे हैं कि देखिए, रिची भार्गवा है जो लिखती हैं कि भारत जोड़ो यात्रा में कैद हुआ प्यारा सा लम्हा। ये प्यारा सा लम्हा है, ये खूबसूरत लम्हा है, ये देश की सच्ची तस्वीर का लम्हा है कि एक राजनेता जो समझ रहा है नी, नीचे की चीजों को, जिसको कह सकते हैं कि ये जमीनी स्तर का नेता है, जो जमीन से जुड़ रहा है, जो लोगों तक पहुंच रहा है, जो लोगों से स्वयं इंटरेक्ट कर रहा है, बातचीत कर रहा है, कुम्हार से जाकर बातचीत कर रहा है, फुटबॉल खेल रहा है, दौड़ लगा रहा है और लोगों से बातचीत कर रहा है, महिलाओं से बातचीत कर रहा है, बुजुर्गों से बातचीत कर रहा है। जो अन्य लोग हैं, जो आ, मतलब कहते नहीं कि जो एलीट क्लास है वो भी पूरी तरीके से समर्थन दे रहा है। आपने देखा कैसे पूर्व जो सेना अध्यक्ष वो भी सम्मिलित हुए, उनके साथ जो उनके और भी पूर्व अधिकारी थे, पूर्व कर्मचारी थे, वो भी सम्मिलित हुए, वो सब यात्रा में सम्मिलित हो रहे हैं। एक्टर्स सम्मिलित हो रही हैं, एक्टर सम्मिलित हो रहे हैं, वो कह रहे हैं भारत जोड़ो यात्रा के लिए निकले हैं। पूर्व नौकरशाह सम्मिलित हो रहे हैं। आपने देखा रघुराम राजन जो कि पूर्व आरबीआई के अध्यक्ष रहे हैं, वो भी इसमें शामिल रहे। तो ये सब चीजें हैं जो दर्शाती है कि राहुल गांधी ने बहुत अच्छा काम कर दिया है। राहुल गांधी ने भारत जोड़ने का जो एक सिलसिला शुरू किया था, जो लोगों को साथ लाने का सिलसिला शुरू किया था, जो प्रेम और मोहब्बत का सिलसिला शुरू किया था, वो अभी भी बरकरार है। और राहुल गांधी कह रहे हैं, राहुल गांधी जब पंजाब पहुंचे, पंजाब का भी मैं एक वीडियो आपको दिखाना चाहता हूं, जब पंजाब पहुंचे, पंजाब में उन्होंने कहा कि हम तो बहुत कम चल रहे हैं। और यही एक अच्छे वक्ता की और अच्छे कर्म करने वाले की कि वो दर्शाए ना कि हम बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। राहुल गांधी को कभी इस बात का गुमान नहीं कि मैं 3000 किलोमीटर या 3500 किलोमीटर की यात्रा कर रहा हूं और यात्रा कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक की है, कभी नहीं। राहुल गांधी ने कहा कि हम तो बहुत कम चल रहे हैं। वो किसान डेली चलता है, रोजाना चलता है, अपने किस, अपने खेतों में चलता है, बीज लाने के लिए चलता है, अन्य जो सामग्रियां हैं, जो खाद है, किसान जो अपने खेतों को उपजाने के लिए करता है, और रोजाना सुबह शाम जाके अपने खेतों को देखता है, और जब खेत लहलहाते हैं तो उसके अंदर एक अनंत प्रेम, अनंत खुशी जो है वो जागृत होती है। तो उससे तो कमी चल रहे हैं। जरा सुनिए राहुल गांधी ने क्या कुछ कहा पंजाब में पहुंचने के बाद किसानों से, देखिए सुनिए।
लोगों ने कहा कि देखिए कांग्रेस पार्टी के नेता तीन हजार किलोमीटर चल रहे हैं और जहां भी मैं जाता हूं मैं कहता हूं कि ये कोई बड़ी बात नहीं है। पंजाब का हर एक किसान, हर एक किसान हमसे ज्यादा चलता है। ठीक है, वो कन्याकुमारी से कश्मीर तक नहीं चलता है, मगर वो अपने खेत में रोज चलता है, मंडी तक पैदल जाता है, खाद खरीदने पैदल जाता है, बीज खरीदने पैदल जाता है। तो हमने कोई बड़ा काम नहीं किया है। ये पूरा हिंदुस्तान ये काम करता है, इन सड़कों पे चढ़ता है।
तो सुन लिया आपने, राहुल गांधी जिस ऊर्जा के साथ चल रहे हैं, वो ऊर्जा, वो भाव, वो समझने की कोशिश राहुल गांधी कर रहे हैं। जो राहुल गांधी को जो लोग नादान समझते थे, राहुल गांधी पर जो लोग टिप्पणी करते थे, उन सभी के मुंह पर तमाचा मारते हुए राहुल गांधी ने कहा कि सच्चा राजनेता क्या होता है। एक कहावत बहुत पुरानी है कि जेके पैर ना फटे बेवाई, वो क्या जाने पीर पर आई। मतलब जिसके पैरों में बेवाई कहते हैं कि वो जो देखा नहीं जो फट जाते हैं पैर, जिसके लिए क्रैक जैक नाम की क्रीम भी मार्केट में आती है, उसको लगाओ, फटी एड़िया हटाओ, तो वो बेवाई उसको बोलते हैं कि जो वो नहीं समझता, वो पीर पराई नहीं समझ सकता, वो दूसरों की पीर नहीं समझ सकता, पीड़ा नहीं समझ सकता है। जो पैदल चलेगा, जो छाले बर्दाश्त करेगा, जो देखेगा सुबह उठकर मछुआरे क्या करते हैं, जो देखेगा दोपहर में क्या हो रहा है, आम जनता कैसे जीवन यापन कर रही है, वही दूसरे की पीर समझ सकता है, पीड़ा को समझ सकता है, अन्यथा कोई दूसरे की पीड़ा नहीं समझ सकता है। इसीलिए कहावत जो है ऐसे नहीं कह दी गई है। तो राहुल गांधी उस चीजों को समझ रहे हैं, उन बारीकियों को समझने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए वो लोगों से गले मिल रहे हैं, वो माताओं से गले मिल रहे हैं, वो बहनों से गले मिल रहे हैं, वो युवाओं से गले मिल रहे हैं, सबको साथ लेकर चल रहे हैं। और जो जज्बा दिखाई दे रहा है राहुल गांधी की इस यात्रा में, उससे समझ में आ रहा है कि राहुल गांधी एक बहुत बड़ा आयाम स्थापित करने वाले हैं, बहुत ऊंचाइयों तक जाने वाले हैं। जिस तरीके से यात्रा कन्याकुमारी से चली, और कन्याकुमारी से कुछ लोग हैं जो अभी भी यात्रा में बराबर राहुल गांधी का साथ दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम मोहब्बत के लिए आए हैं, वो ये कह रहे हैं कि हम प्रेम और सौहार्द के लिए आए, हम कतई इसलिए नहीं आए कि कोई राजनीतिक पार्टी का एक नेता चल रहा है। हम महंगाई के खिलाफ चल रहे हैं, हम बेरोजगारी के खिलाफ चल रहे हैं, हम नफरत जो देश में फैल गई है उसके खिलाफ चल रहे हैं। तो ये यात्रा पूरी तरीके से नफरत के खिलाफ चल रही है और प्रेम इस यात्रा में छलक छलक कर दिख रहा है। जो आपको वीडियो हमने दिखाया कि वो बच्ची जो राहुल गांधी से मिलना चाहती थी, राहुल गांधी को भाई के तौर पर उसने गले लगाया और भाई जैसा प्यार राहुल गांधी ने जताया। तो आप समझ सकते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा भी इसे कह सकते हैं, इसे दिल जोड़ो यात्रा भी कह सकते हैं। तो Live Tv अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The Live TV, सच सबसे आगे।